दोस्तों, आज के वीडियो में मैं बात करने जा रहा हूँ एक ऐसे पर्सनैलिटी के बारे में जो दो बार हमारे देश के प्रधानमंत्री रहे, मगर उनके बारे में हम बहुत कम जानते हैं। 1964 में जब देश के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू का निधन हुआ तो ऐसे नेता की तलाश हुई जो स्थायी pm की नियुक्ति तक देश की बागडोर संभाले और तब नेहरू जी के मंत्रिमंडल के वरिष्ठ सहयोगी गुलजारीलालनंदा का नाम सामने आया। तब गुलजारीलालनंदा ने केवल 14 दिन के लिए ही कार्यवाहक प्रधानमंत्री का पद संभाला और जब लाल बहादुर शास्त्री को pm बनाने का फैसला हुआ तो गुलजारीलालनंदा ने सहजता से कुर्सी शास्त्री जी को सौंप दी। दो साल बाद फिर देश को गुलजारीलालनंदा की जरूरत पड़ी। 1966 में ताशकंद में प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री की रहस्यमयी हालातों में मृत्यु हो गई। ऐसे में गुलजारीलालनंदा फिर देश के प्रधानमंत्री बने। इस बार भी वे 14 दिन के लिए ही इस पद पर रहे। इसके बाद उन्होंने यह पद इंदिरा गांधी को सौंप दिया। गुलजारीलालनंदा का जन्म इस समय पाकिस्तान में स्थित सियालकोट में 4 जुलाई 1898 को हुआ था। उन्होंने सियालकोट, लाहौर और इलाहाबाद में शिक्षा पाई। वे कानून के स्नातक थे। युवावस्था में उन्होंने असहयोग आंदोलन में भाग लिया। साथ ही मुंबई के नेशनल कॉलेज में अर्थशास्त्र के शिक्षक भी रहे। अहमदाबाद के कपड़ा उद्योग में उन्होंने लंबा समय बिताया। यहाँ वे 1922 से 1946 तक श्रमिक संगठन के सचिव रहे। इसी दौरान उन्होंने भारत छोड़ो समेत तमाम स्वतंत्रता आंदोलन में भी भाग लिया और जेल गए। नंदा आज़ादी से पहले और आज़ादी के बाद भी मुंबई के एक इलाके से विधायक चुने गए और वहाँ की सरकार में मंत्री रहे। 1947 में मजदूरों के संगठन इंटक के गठन का श्रेय भी नंदा जी को ही दिया जाता है। दिल्ली आकर वे योजना आयोग के उपाध्यक्ष बने और बाद में कई विभागों के मंत्री बन गए। इसमें रेलवे और गृह मंत्रालय प्रमुख हैं। उन्होंने कई किताबें भी लिखी। 1975 में जब इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी लगाई तो गुलजारीलालनंदा ने इसका समर्थन नहीं किया। इंदिरा गांधी ने उन्हें मनाने की काफ़ी कोशिश की, मगर वे टस से मस नहीं हुए और इसके बाद चुनाव नहीं लड़ने का भी फैसला किया। दोस्तों, शायद यही वजह थी कि इसके बाद वे गुमनामी में खो गए। उनका पता देश को तब चला जब नब्बे के दशक में एक अखबार में खबर छपी कि देश का पूर्व प्रधानमंत्री एक घर में किराएदार बनकर रह रहा है और उनके पास किराया चुकाने के भी पैसे नहीं हैं। तब सरकार जागी और 1997 में गुलजारीलालनंदा को भारत रत्न प्रदान किया गया। गुलजारीलालनंदा सच्चे गांधीवादी नेता थे। स्वतंत्रता सेनानियों को मिलने वाली मदद राशि भी उन्होंने बहुत मुश्किल से स्वीकार की थी। मंत्री रहते हुए निजी काम के लिए सरकारी गाड़ी का इस्तेमाल नहीं करते थे। गुलजारीलालनंदा पूरे 100 साल जिए। 15 जनवरी 1998 को उनका निधन हो गया।